Next question. Question says an ideal cell of EMF 10 volt is connected in circuit shown in the figure. Each resistance is 2 ohm. The potential difference in, uh, V across the capacitor when it is fully charged is, और, uh, integer type सवाल है। सो, हमें ये बताना है कि इस कैपेसिटर पे फुली, uh, इसका potential difference इसके अक्रॉस कितना होएगा। नाउ सबसे पहले तो सवाल ऐसे समझिएगा कि यहाँ पे क्योंकि चार्ज आपका कैपेसिटर पे, uh, ये फुली चार्ज है, इसके ऊपर फुल चार्ज है, तो यहाँ पे आपका इस ब्रांच में करंट आपका ज़ीरो होएगा। इसका मतलब इसको और इसको हम यहाँ पे डिस्कनेक्ट कर सकते हैं। और अगर हम इसको नाम दें, मान लीजिए इसको मैंने कहा पी, क्यू और आर, तो हमें बताना है कि पोटेंशियल पी, आर के बीच कितना होएगा, इसके और इसके बीच में potential difference कितना होएगा, अ, उसी से आपका, अ, कैपेसिटर चार्ज हो रहा है। नाउ अगर इस सर्किट को देखेंगे, ये वाली ब्रांच हटा के इस सर्किट को देखेंगे तो अब ये सर्किट थोड़ा आसान हो गया है। सो इसको देखेंगे तो 2 और 2 ये आपके, अ, सीरीज में, यानी कि 4 हो गया। इसके, इसका एक काम करते हैं, सर्किट बना ही लेते हैं। ऑलराइट, ये सर्किट बन गया कि ये 4 है, ये 2 है और ये 2 है। So if this is the case, तो और ये 10 वोल्ट की आपकी बैटरी लगी, तो if this is the case तो इसका अगर हम आर इक्वलेंट निकालने लगेंगे तो ये 4 और 2 पैरेलल में, तो यानी कि बनेगा four multi, uh, four multiplied by two divided by four plus two और प्लस टू। सो इसकी वैल्यू हो जाएगी, अ, एट डिवाइडेड बाय सिक्स, यानी कि फोर बाय थ्री प्लस टू, यानी कि ये आ गया आपका टेन बाय थ्री। तो आपका जो आर इक्वलेंट आ गया वो हो गया टेन बाय थ्री। और यहाँ से अगर हम करंट की बात करेंगे कि कितना करंट यहाँ से आई जा रहा है, so that will be equal to V, uh, V by R, V divided by ten by three, यानी कि थ्री एम्पेयर। तो यहाँ से आपका 3 एम्पेयर का करंट इधर गया है। नाउ ये जो 3 एम्पेयर का करंट है आपका, हमें इस पॉइंट और इस पॉइंट के बीच में potential difference बताना है, ठीक है। आ, नहीं, एक्चुअली, आ, इस पॉइंट और इस पॉइंट के बीच बनाना है, तो एक काम करते हैं, इस पॉइंट और इस पॉइंट के बीच में हमें potential difference बताना है। ऑलराइट, 3 एम्पेयर का यहाँ से करंट गया है, ये 2 और 2 4 का ऊपर आपका रेजिस्टेंस है, नीचे 2 है, तो उस वजह से करंट आपका ऊपर वाली ब्रांच में जाएगा 1 एम्पेयर और नीचे वाली ब्रांच में जाएगा आपका 2 एम्पेयर, बिकॉज करंट हमेशा आपके इनवर्स रेशियो में डिवाइड होता है। If that is the case, तो इसके अक्रॉस जो potential difference आएगा वी वन, उसको क्या कहते हैं, that will be equal to I R, तो यानी कि 2 इंटू वन इसके अक्रॉस होएगा। यहाँ पे करंट फिर वापस 3 एम्पेयर का करंट आएगा, तो इसके अक्रॉस जो आपका वी टू आएगा इसके across, so that will be equal to two into three, यानी कि 6 वोल्ट ये हो जाएगा और ये 2 वोल्ट ये हो जाएगा। सो विच मीन्स जो आपका डेल्टा वी जिसमें हमें इंटरेस्ट है वो that will be equal to two plus six, यानी कि 8 वोल्ट। सो आपके इस ब्रांच पे या कैपेसिटर के अगेंस्ट जो आपका करंट आएगा that will be equal to 8 volt, so 8 would be the right answer.